नमस्कार मेरे विद्यार्थी मित्रों, कविता के बहाने बात सीधी थी पर इन दोनों ही कविताओं की चर्चा हम कर चुके हैं। इनके कवि कुँवर नारायण जी हैं। इन दोनों कविताओं में जो पहली कविता है कविता के बहाने, ये इन दिनों काव्य संग्रह से ली गई थी और इस कविता के माध्यम से कवि ने ये बताने की कोशिश की है कि कविता का दायरा सीमित नहीं है, वह असीमित होती है। और तीन उदाहरणों द्वारा कवि ने ये साबित किया है। पहला उदाहरण है कि जो चिड़िया होती है, वह चिड़िया के जैसे ही कविता भी इधर से उधर तक पहुंचती है, लेकिन चिड़िया का दायरा सीमित है, वह ये घर वह घर तक ही जाकर रुक जाती है, उसका खेलना फुदकना बंद हो जाता है, लेकिन कविता का दायरा असीमित है। वैसे ही कवि ने कविता की तुलना फूलों से की है कि जिस तरह से फूल सुगंधित होते हैं और अपनी खुशबू चारों तरफ फैलाते हैं, माहौल को महका देते हैं, वैसे ही कविता भी रसमय होती है, वह भी चारों तरफ का माहौल सुगंधित बना देती है, रसमय बना देती है। लेकिन फूल तो शाम होते होते मुरझा जाते हैं, पर कविता कभी मुरझाती नहीं, वह तो एक बार बन जाती है तो अनंत काल तक अपना रस दूसरे लोगों तक पहुंचाती रहती है, अपनी खुशबू हमेशा नए माहौल में पैदा करती रहती है। और तीसरे उदाहरण में कवि ने कविता की तुलना बच्चों से की है कि बच्चों में जिस तरह से उमंग और उत्साह होता है और वो कहीं भी खेलने की जगह ढूंढ लेते हैं, कहीं भी खेलने लग जाते हैं, उनके लिए कोई पराया अपनापन ऐसा कोई उनके मन में भाव नहीं होता। वैसे ही कविता भी होती है, कविता भी कवि कहीं भी किसी भी माहौल में कभी भी अपने शब्दों से खेल लेता है कवि और शब्दों से कविता तैयार कर लेता है, लेकिन कविता का दायरा बहुत आगे तक होता है, असीमित होता है। और दूसरी जो कविता थी बात सीधी थी पर, इसमें कवि ने यह बताने की कोशिश की है कि मैंने एक कविता रची, वो कहनी तो सीधे तरीके से थी, लेकिन उसको मैं और अधिक अच्छे तरीके से प्रस्तुत करने के चक्कर में इतने उलटफेर में फंस गया, इतने शब्दों के जंजाल में फंस गया कि कविता का मूल भाव ही खत्म हो गया। तो जो बात सीधे तरीके से कहनी होती है उसको सीधे तरीके से ही लिखा जाना चाहिए, उसमें सौंदर्य पैदा करने वाले अलंकारिक शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे कविता का भाव खत्म हो जाता है और वो अस्पष्ट होती है और उसका मूल भाव खत्म हो जाएगा तो उसका प्रभाव पाठकों पर नहीं पड़ेगा। तो जो बात सीधी कहनी होती है उसको सीधे तरीके से ही सरल भाषा में प्रस्तुत करनी चाहिए। चलिए, इन दोनों की चर्चा बहुत हो चुकी विद्यार्थियों, अब हम इन दोनों कविताओं के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर चर्चा करने वाले हैं, बने रहिएगा। अगर इनके महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर आपको अच्छे से समझ में आ जाते हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा और मेहरबानी करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
किसी प्रकार का डाउट आपको नहीं रहेगा, बहुत अच्छे से आपको समझाएंगे सारे प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न है, इस कविता के बहाने बताएं कि सब घर एक कर देने के माने क्या हैं, माने मतलब अर्थ क्या है। तो इसका उत्तर इस प्रकार है, इसका अर्थ है भेदभाव, अंतर व अलगाववाद को समाप्त करके सभी को एक जैसा समझना। जिस प्रकार बच्चे खेलते समय धर्म, जाति, संप्रदाय, छोटा बड़ा, अमीर गरीब आदि का भेदभाव नहीं करते, उसी प्रकार कविता को भी किसी एक वाद या सिद्धांत या वर्ग विशेष की अभिव्यक्ति नहीं करनी चाहिए। कविता शब्दों का खेल है। कविता का कार्य समाज में एकता लाना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है। दूसरा प्रश्न है, उड़ने और खिलने का कविता से क्या संबंध बनता है? या फिर ऐसे पूछ सकते हैं, कविता के बहाने उसकी उड़ान और उसके खिलने का आशय स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर इस प्रकार है, कवि ने बताया कि चिड़िया एक जगह से दूसरी जगह उड़ती है, इसी प्रकार कविता भी हर जगह पहुंचती है। उसमें कल्पना की उड़ान होती है। कवि फूल खिलने की बात करता है। दूसरे शब्दों में कवि का आधार प्राकृतिक वस्तुएं हैं, वह लोगों को अपनी रचनाओं से मुग्ध करती है। आपने अगर कविता अच्छे से समझी है बच्चों, तो इसके प्रश्न समझना बहुत आसान है और इसके उत्तर लिखना बहुत आसान है। चलिए प्रश्न नंबर तीन, कविता और बच्चे को समानांतर रखने के क्या कारण हो सकते हैं? तो उत्तर है, कविता और बच्चों की क्रीड़ा क्षेत्र का स्थान व्यापक होता है, मतलब खेलने का स्थान व्यापक होता है। बच्चे खेलते कूदते समय काल, जाति, धर्म, संप्रदाय आदि का ध्यान नहीं रखते। वे हर जगह, हर समय, हर तरीके से खेल सकते हैं। उन पर कोई सीमा का बंधन नहीं होता। कविता भी शब्दों का खेल है। शब्दों के इस खेल में जड़, चेतन, अतीत, वर्तमान, भविष्य आदि उपकरण मात्र हैं। इसमें निस्वार्थता होती है। बच्चों के सामने असीम होते हैं, बच्चों के सपने असीम होते हैं, मतलब उनकी कोई सीमा नहीं होती बच्चों के सपनों की। वो कहीं भी जाकर खेल सकते हैं, उनमें जाति भेदभाव ऐसी भावना नहीं होती, कोई भी जगह वो खेलने के लिए ढूंढ लेते हैं। वैसे ही कवि की कल्पना की भी कोई सीमा नहीं होती। वो कहीं भी पत्थर पे भी कविता लिख सकता है, चांद पर भी लिख सकता है, पेड़ पर भी लिख सकता है, मकान पर भी लिख सकता है, औरत पर भी कविता लिख सकता है। किसी भी जड़ और अचेतन, चेतन सब पर कविता कवि लिख सकता है। इसके लिए उसका दायरा असीमित होता है और उसकी कोई सीमा नहीं होती। चलिए प्रश्न नंबर चार, कविता के संदर्भ में बिना मुरझाए महकने के माने क्या होते हैं? तो इसका अर्थ है, इसका उत्तर लिखेंगे। कवि कहता है कि फूल एक निश्चित समय पर खिलते हैं, उनका जीवन भी निश्चित होता है, परंतु कविता के खिलने का कोई निश्चित समय नहीं होता। उसकी जीवन अवधि असीमित है, वे कभी नहीं मुरझाती। उनकी कविताओं की महक सदैव फैलती रहती है।
बच्चों, अगला प्रश्न है, बात और भाषा परस्पर जुड़े होते हैं, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है, कैसे? इसका उत्तर है, बात का अर्थ है भाव, भाषा उसे प्रकट करने का माध्यम है। दोनों का चोली दामन का साथ है, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है। इसका कारण यह है कि मनुष्य शब्दों के चमत्कार में उलझ जाता है, वह इसे गलत फहमी का शिकार हो जाता है कि कठिन तथा नए शब्दों के प्रयोग से वह अधिक अच्छे ढंग से अपनी बात कह सकता है। भाव को कभी भाषा का साधन नहीं बनाना चाहिए। बहुत अच्छा प्रश्न है। और बच्चों, इन सभी प्रश्नों की PDF, प्रश्न उत्तर की PDF आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ जाकर आप कभी भी ये प्रश्न नोट कर सकते हैं, इनको पढ़ सकते हैं। और फिर भी अगर सुनना चाहते हैं तो वीडियो को एक दो बार सुन लेंगे तो सारे प्रश्नों के उत्तर अच्छे से याद हो जाएंगे, क्योंकि सुनना सबसे ज़्यादा सीखने का माध्यम, सबसे बड़ा माध्यम है। चलिए प्रश्न नंबर छः, बात सीधी थी पर कविता में कवि क्या कहना, क्या कहता है अथवा कविता का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। तो कवि कहता है, इसका उत्तर इस प्रकार है, कविता बात सीधी पर कुँवर नारायण जी के कोई दूसरा नहीं संग, संग्रह में संकलित है। कविता में कथ्य और माध्यम के द्वंद्व उकेरते हुए भाषा की सहजता की बात की गई है। हर बात के लिए कुछ खास शब्द नियत होते हैं, ठीक वैसे ही जैसे हर पेज के लिए एक निश्चित खांचा होता है। अब तक जिन शब्दों को हम एक दूसरे को पर्याय के रूप में जानते हैं, उन सब के अपने विशेष अर्थ होते हैं। अच्छी बात या अच्छी कविता का बनना सही बात का सही शब्द से जुड़ना होता है, और जब ऐसा होता है तो किसी दबाव या अतिरिक्त मेहनत की ज़रूरत नहीं होती, वह सहूलियत के साथ ही हो जाता है। तो जिस शब्दों के लिए जो शब्द हमें काम में लेने चाहिए वही हमें लिखने चाहिए, वही कविता में प्रयोग करने चाहिए। उसके लिए अगर हम दूसरे कुछ पर्याय शब्द ढूंढेंगे, उनके पर्यायवाची कठिन शब्दों का प्रयोग करेंगे, तो उसके चक्कर में फेर में आकर कविता का मूल भाव खत्म हो सकता है। इसके लिए कवि ने भाषा की सहजता पर बल दिया है कि भाषा को सहज रखना चाहिए, जो कि आसानी से समझ में आ सके। प्रश्न नंबर सात, कविता के बहाने कविता का प्रतिपाद्य बताइए। तो कविता के बहाने कुँवर नारायण के इन दिनों संग्रह से ली गई है। आज का समय कविता के वजूद को लेकर आशंकित है। शक है कि यांत्रिकता के दबाव में कविता का अस्तित्व ही नहीं रहेगा। ऐसे में ये कविता कविता की अपार संभावना को टटोलने का एक अवसर देती है। तो कवि क्या कहना चाहता है कि आगे आगे जो मशीनरी का टाइम आ गया है, टेक्नोलॉजी का टाइम आ गया है, उसमें कविताओं को कौन पढ़ेगा, कौन देखेगा? तो ये शायद कविताएं रहेंगी ही नहीं आगे आने वाले समय में। तो इस कविता के माध्यम से कवि ने कि कविता आगे तक बनी रहेगी, उसको लोग आगे भी पसंद करेंगे और उसका अस्तित्व बहुत आगे तक रहेगा। इस कविता के माध्यम से उन्होंने दावा किया है, तो संभावना बताई है। कविता के बहाने ये एक यात्रा है जो चिड़िया फूल से लेकर बच्चे तक की है। एक और प्रकृति है, दूसरी ओर भविष्य की ओर कदम बढ़ाता बच्चा। कहने की आवश्यकता नहीं कि चिड़िया की उड़ान की सीमा है, फूल खिलने के साथ उसकी परिणति निश्चित है, लेकिन बच्चे के सपने असीम हैं। बच्चों के खेल में किसी प्रकार की सीमा का कोई स्थान नहीं होता। कविता भी शब्दों का खेल है और शब्दों के इस खेल में जड़, चेतन, अतीत, वर्तमान, भविष्य सभी उपकरण मात्र हैं। तो इसलिए मैं चाहे घर की सीमा हो, भाषा की सीमा हो या फिर समय की सीमा क्यों न हो, कविता का दायरा असीमित होता है। भाषा को सहूलियत से बरतने का क्या अभिप्राय है? बहुत अच्छा प्रश्न है कि भाषा को तरीके से बरतना चाहिए, उपयोग में लाना चाहिए, तो इसका क्या अभिप्राय है? तो इसका अर्थ ये है कि कोई भी रचना करते समय कवि को आडंबरपूर्ण, भारी भरकम, समझ में न आने वाली शब्दावली का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अपनी बात को सहज और व्यवहारिक भाषा में कहना चाहिए ताकि आप लोग कवि की भावना को समझ सकें। बच्चों, अगर आपने वीडियो देखा है और उसके बाद में प्रश्न उत्तर आप समझ रहे हैं तो उसके बाद एक बार और वीडियो को देख लीजिएगा। आपके लिए इतना आसान हो जाएगा कि ज़िंदगी में आपको एग्ज़ाम देने तक आपको फिर से ये प्रश्न उत्तर नहीं देखने पड़ेंगे। चलिए, ये मेरा अनुभव है इसलिए आपसे शेयर कर रही हूँ। प्रश्न नंबर आठ, बात के भाषा में उलझने पर कवि ने क्या किया? उत्तर है, जब बात भाषा में उलझ गई तो उसने सारी मुश्किल को धैर्य से नहीं समझा। वह पेच को खोलने के बजाय उसे बिना किसी तरीके के कसता चला गया। इस काम पर उसे लोगों ने शाबाशी दी। प्रश्न नंबर दस, जोर जबरदस्ती करने पर बात के साथ क्या हुआ? उत्तर है, कवि ने जब भावों को भाषा के दायरे में बांधने की कोशिश की तो बात का प्रभाव समाप्त हो गया। वह शब्दों के चमत्कार में खो गई और असरहीन हो गई। मतलब कवि जो बात कहना चाहता था वह उसने सोचा कि मैं ज़्यादा भावपूर्ण होकर भावयुक्त शब्दों के साथ ही मेरी बात को अभिव्यक्त करूं, लिखूं, लेकिन भावों के फेर में आकर भावों के दायरे में बांधने की कोशिश की तो फिर बात का प्रभाव ही खत्म हो गया और वो असरहीन हो गई कविता। प्रश्न नंबर ग्यारह, बात सीधी थी पर कविता के आधार पर बात की चूड़ी मर जाने का आशय स्पष्ट कीजिए। बहुत अच्छा प्रश्न है। उत्तर है, लेखक बताता है कि भाषा को तोड़ने मरोड़ने के कारण उसका जो मूल प्रभाव था वह नष्ट हो गया। सिद्धांतों व सौंदर्य के चक्कर के मूल में मूल भाव ही समाप्त हो गया, उसकी अभिव्यक्ति कुंद हो गई और वह भावहीन बनकर रह गई।
कवि ने कथ्य को महत्व दिया है, अतः भाषा को बात सीधी थी पर के आधार पर तर्क सम्मत उत्तर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पर थोड़ा देख लेना, कवि ने कथ्य को महत्व दिया है ऐसे आएगा, फिर अतः भाषा को बात सीधी थी आएगा के आधार पर स्पष्ट करना है इसको। तो बात सीधी थी पर कविता में कवि ने कथ्य को महत्व दिया है। कवि ने जब सीधी व सरल बात को कहने के लिए चमत्कारिक भाषा को माध्यम बनाया तो भाव की अभिव्यक्ति ही नष्ट हो गई, मूल कथ्य पीछे छूट गया और सिद्धांत व सौंदर्य भी प्रमुख हो गया। थैंक यू स्टूडेंट्स, आपको सारे प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ में आए होंगे। इनका PDF डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर देख लीजिएगा। वीडियो नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिएगा। मेहरबानी कर कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको जितने भी हिंदी से संबंधित वीडियो हैं टाइम टाइम पर मिलते रहेंगे। बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा। Thank you students.